कीट नियंत्रण, insect control. तो कीट नियंत्रण को दो भागों में बांटा जा सकता है, एक प्राकृतिक कीट नियंत्रण यानी प्रकृति के द्वारा होने वाला कीट नियंत्रण, और दूसरा कृत्रिम कीट नियंत्रण जो मानव के द्वारा किया गया है कीट नियंत्रण। तो सबसे पहले प्राकृतिक कीट नियंत्रण को समझ लेते हैं। हानिकारक कीटों की संख्या यदि इनकी जनन क्षमता के अनुसार बढ़े तो ये कुछ ही वर्षों में मानव जाति का विनाश कर सकते हैं। गनीमत है कि वातावरणीय परिवर्तनों, कीटभक्षी जंतुओं, विषाणुओं, जीवाणुओं एवं फफूंदियों आदि के कारण इनकी बहुत बड़ी संख्या का स्वतः ही विनाश होता रहता है और प्रकृति में इनकी संख्या एक सीमा में नियंत्रित रहती है। इसे प्राकृतिक कीट नियंत्रण कहा जा सकता है। तो हानिकारक कीटों को नियंत्रित करना ही कीट नियंत्रण कहलाता है। और जितनी अधिक कीटों की जनन क्षमता होती है, यदि उतनी अधिक तेजी से कीटों की संख्या बढ़े तो मानव जाति का ये कीट विनाश कर सकते हैं। मतलब ये हुआ कि इतनी अधिक संख्या में ये पैदा होते हैं, यानी इनकी जनन क्षमता होती है, लेकिन विषाणुओं, जीवाणुओं, फफूंदियों, कीटभक्षी जंतुओं या वातावरणीय परिवर्तनों के कारण इनकी बहुत बड़ी संख्या का विनाश भी हो जाता है, बहुत बड़ी संख्या खत्म हो जाती है, जिसके कारण इनकी सीमा नियंत्रित रहती है, इनकी संख्या नियंत्रित रहती है। इसे प्राकृतिक कीट नियंत्रण कहा जाता है या नेचुरल insect control कहा जाता है। अब कृत्रिम कीट नियंत्रण के बारे में आपको बता देते हैं। इससे पहले आपको बता दें कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल में 300 से अधिक बायोलॉजी के बेस्ट टॉपिक के वीडियो अपलोडेड हैं, वहां से आप देख सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कृत्रिम कीट नियंत्रण, आर्टिफिशियल insects control कैसे किया जाता है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो वैज्ञानिकों ने भी हानिकारक कीटों के फसल विनाश की कई कृत्रिम विधियां निकाली हैं। यानी जो हानिकारक कीट हैं, फसल का विनाश कर देते हैं, वैज्ञानिकों ने इनकी कई विधियां इनको नियंत्रित करने की निकाली हैं, जिसमें से पहला है यांत्रिक नियंत्रण या मैकेनिकल कंट्रोल। तो इसमें होता क्या है कि बड़े-बड़े कीटों को हाथ से बीन बीन कर या जाल आदि में फंसा कर मारते हैं। यानी जो बड़े-बड़े से कीट होते हैं, बड़े वाले कीट होते हैं, उनको हाथों से बीन बीन कर या जाल में फंसा कर मारा जाता है। इसके अतिरिक्त घरों, अस्पतालों, बाड़ों, गोदामों आदि की खिड़कियों एवं दरवाज़ों में जाली लगाकर ऐसे कीटों से हम अपनी पशुओं की और वस्तुओं की सुरक्षा करते हैं। इसी के साथ साथ पहली बात तो बताया कि बीन कर उन्हें जाल में फंसा कर मारते हैं या फिर घरों, अस्पतालों, बाड़ों, गोदामों आदि की खिड़कियों को बंद कर लेते हैं, दरवाज़ों में जाली लगा देते हैं, ऐसे कीटों से हम अपने पशुओं की, अपनी वस्तुओं की और अपनी सुरक्षा करते हैं। तो ये हुआ यांत्रिक नियंत्रण। इसी के अंतर्गत पहले लोग गुड़, मिठाई आदि तेज गंध वाली मीठी वस्तुओं द्वारा कीटों की बड़ी संख्या को एक स्थान पर आकर्षित करके मार डालते थे। यानी पहले लोग पुराने ज़माने में क्या करते थे कि गुड़ रख दिया, उसके पास बहुत सारे कीट आ गए, अब उनको मार देते थे। इस तरह से उनको आकर्षित करके मिठाई रख दिया या कोई तेज़ गंध वाली चीज़ रख दी, मीठी वस्तु, तो वहाँ पर बहुत सारे कीट आ जाते थे, तो उनको उस तरह से मार डालते थे। आधुनिक वैज्ञानिकों ने कीटों को एक ही स्थान पर आकर्षित करने के लिए लिंग आकर्षक सुगंधियों का सफल उपयोग किया है। इन सुगंधियों को फीरोमोन्स कहा जाता है। यानी आधुनिक वैज्ञानिक जो हैं वो कीटों को एक ही स्थान पर आकर्षित करने के लिए, जैसे पुराने ज़माने में लोग गुड़, मिठाई या तेज़ गंध वाली मीठी वस्तुओं को रखकर कीटों को आकर्षित कर लेते थे, बुला लेते एक जगह पर और उसको मारते थे। लेकिन अब आधुनिक वैज्ञानिकों ने कीटों को एक ही स्थान पर आकर्षित करने के लिए लिंग आकर्षक सुगंध का प्रयोग किया है। इन सुगंधियों को फीरोमोन्स कहा जाता है। यानी ये सुगंध क्या कहलाते हैं? फीरोमोन्स कहलाते हैं। और सामान्यतः कीट स्वयं लिंग आकर्षण के लिए इनका श्रावण करते हैं और कीट ही क्या करते हैं कि लिंग का आकर्षण हो, इसके लिए इनका श्रावण किया जाता है। जालियों में नर के फिरोमोन्स लगाकर मादा कीटों को तथा मादा के फिरोमोन्स लगाकर नर कीटों को एकत्रित किया जाता है। तो कैसे इनको आकर्षित करते हैं? पहले जालियों में क्या कर, किया जाता है कि नर के फिरोमोन्स को लगा दिया जाता है। जब जालियों में नर के फिरोमोन्स को लगा देते हैं तो मादा कीट आकर्षित होकर वहां पहुंचते हैं और फिर उनका खात्मा कर दिया जाता है। ऐसे ही बाद में मादा के फिरोमोन्स लगाकर नर कीटों को एकत्रित किया जाता है। यानी पहले नर के फिरोमोन्स लगाया जाता है तो मादा कीट आकर्षित होकर वहां पहुंचते हैं और उनका खात्मा किया जाता है, और फिर मादा के फेरोमोन्स लगा दिया जाता है तो फिर नर कीट वहाँ एकत्रित हो जाते हैं, फिर उनका खात्मा कर दिया जाता है। तो पुराने ज़माने में लोग गुड़, मिठाई, तेज़ गंध वाली मीठी वस्तुओं को रख करके कीटों को एकत्रित करते थे, फिर उनका खात्मा करते थे। और आधुनिक युग में वैज्ञानिकों ने कीटों को आकर्षित करने के लिए आकर्षक सुगंधियों, जिसका नाम फीरोमोन्स था, तो फीरोमोन्स की सहायता से पहले नर का फेरोमोन्स लगा करके मादा को इकट्ठा किया गया, उनको मारा गया, फिर मादा का फेरोमोन्स लगा करके नर को इकट्ठा किया गया और उनको मारा गया। इस तरह से यांत्रिक नियंत्रण के द्वारा, मैकेनिकल कंट्रोल के द्वारा कीटों को मारा जाता है। फिर दूसरा है भौतिक नियंत्रण या फिजिकल कंट्रोल। इसके बारे में जान लेते हैं कि इससे कीटों को कैसे ख़त्म किया जाता है, कैसे उनको कंट्रोल किया जाता है। तो भौतिक नियंत्रण के अंतर्गत इस विधि में गोदामों, उत्पादन केंद्रों आदि में ताप को अत्यधिक बढ़ाकर हानिकारक कीटों का विनाश करते हैं या शीतागारों में ताप को अत्यधिक घटाकर इन्हें निष्क्रिय किया जाता है। तो भौतिक नियंत्रण के अंतर्गत, फिजिकल कंट्रोल के अंतर्गत गोदामों में, उत्पादन केंद्रों में आदि में ताप को अत्यधिक बढ़ा दिया जाता है, यानी गोदाम के अंदर गर्मी को बढ़ा दिया जाता है, ताप को बढ़ा दिया जाता है। जहाँ पर उत्पादन केंद्र हैं उन उत्पादन केंद्रों में भी ताप को अधिक बढ़ा दिया जाता है, गर्मी को अधिक बढ़ा दिया जाता है, जिससे हानिकारक कीटों का विनाश हो जाता है। यदि शीतागार हैं, कोल्ड स्टोरेज हैं, तो कोल्ड स्टोरेज में भी ताप को अत्यधिक घटा दिया जाता है, इन्हें निष्क्रिय कर दिया जाता है। और जब ताप अधिक घट जाता है तो कीट निष्क्रिय हो जाते हैं। जैसे सूक्ष्म जीव होते थे कि अगर ठंडी है तो उसमें अधिक ठंडी होने पर निष्क्रिय हो जाते थे या गर्म करने पर कुछ मर भी जाते थे और अधिक गर्मी से भी निष्क्रिय हो जाते थे या मर जाते थे। इस तरह से फिर अगला है जैविक नियंत्रण। तो दो हमने बताए, मैकेनिकल कंट्रोल कैसे करेंगे, फिजिकल कंट्रोल कैसे करेंगे। अब तीसरा है जैविक नियंत्रण, बायोलॉजिकल कंट्रोल कैसे किया जाएगा। तो इसके अंतर्गत कई सारी विधियां आती हैं, जिसमें से पहली है बांध्यकरण। बांध्यकरण या स्टरलाइजेशन। इसमें क्या होता है, इसमें गामा किरणों या गामा रेज द्वारा नर कीटों का बांध्यकरण करके इन्हें सामान्य कीटों में छोड़ दिया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि बंधिया विधि होती है, जो गामा किरणें होती हैं, गामा किरणों को नर कीटों के ऊपर छोड़ दिया जाता है, उनका बांध्यकरण कर दिया जाता है, यानी उनके लिंग का बांध्यकरण हो जाता है। तो ये मादाओं से मैथुन करते हैं, परंतु अंडों का निषेचन नहीं हो पाता है। तो जब बांध्यकरण हो जाता है लिंग में तो अंडों का निषेचन नहीं हो पाता है, यानी फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है, जिससे आगे और उनके संतानें उत्पन्न नहीं हो पाती हैं। इस तरह से जैविक नियंत्रण के द्वारा उनका कंट्रोल हो जाता है। तो ये हो जाएगा स्टरलाइजेशन, यानी गामा किरणों के द्वारा नर कीटों का बांध्यकरण करके कीटों को नियंत्रित किया जाता है। फिर दूसरा है कीट भक्षण। तो कीट भक्षण या प्रीडेटेशन के अंतर्गत सांप, छिपकली, मेढक, मकड़ी, पक्षियों आदि कीट भक्षी जंतुओं की संख्या बढ़ाकर कीटों का विनाश करते हैं। यानी सांप है, छिपकली, मेढक, मकड़ी, पक्षी आदि जो कीट भक्षी जंतु होते हैं, यानी ऐसे जंतु जो कीटों का भक्षण करते हैं, उन जंतुओं की संख्या को बढ़ा दिया जाता है। अब जब ये जंतु बढ़ जाएंगे तो इन कीटों का भक्षण अधिक करेंगे। जैसे सांप है तो कीटों को अधिक खाएगा, छिपकली है घरों में आपने देखा होगा कीटों को बहुत ज़्यादा खाती है। जब कहीं लाइट के पास बहुत सारे कीट आ जाते हैं तो वहाँ पर छिपकलियाँ पहुँच जाती हैं और कीटों का भक्षण करने लगती हैं, कीटों को खाती रहती हैं। ऐसे ही मेढक है, मकड़ी है, बहुत सारे पक्षी भी ऐसे ही कीटों का भक्षण करते हैं। तो इन कीटों का भक्षण करने वाले जंतुओं की संख्या बढ़ा दी जाती है, जिससे जैविक नियंत्रण के द्वारा कीट भक्षण करके कीटों का नियंत्रण किया जाता है। फिर अगला है परजीविता। परजीविता के अंतर्गत क्या होता है कि इसमें कीटों में रोगोत्पादक वायरसों जीवाणुओं तथा कवकों का संक्रमण बढ़ाया जाता है। यानी परजीविता के अंतर्गत क्या किया जाता है, जो कीट होते हैं उसमें विभिन्न प्रकार के जो सूक्ष्म जीव हैं इनके द्वारा रोग उत्पन्न किए जाते हैं, जैसे वायरस उसके अंदर डाल दिया जाता है। विभिन्न प्रकार के जीवाणुओं को यानी बैक्टीरिया को तथा विभिन्न प्रकार के कवकों को या फंजाई को उसके अंदर प्रवेश करा दिया जाता है, जिससे संक्रमण बढ़ जाता है और संक्रमण बढ़ने से वे मर जाते हैं। इस तरह से कीटों का नियंत्रण किया जाता है जैविक विधि से या जैविक नियंत्रण के द्वारा। तो कुल मिलाकर के जैविक नियंत्रण के अंतर्गत मैंने तीन विधियाँ बताई, बांध्यकरण, कीट भक्षण और परजीविता। तो ये जैविक नियंत्रण या बायोलॉजिकल कंट्रोल के द्वारा कीट को नियंत्रित किया जाता है इस तरह से। फिर अगला है सामाजिक नियंत्रण, सोशल कंट्रोल के द्वारा कैसे इनको नियंत्रित करेंगे। तो इसके अंतर्गत कीटों के प्राकृतिक वास स्थानों एवं प्रसवन स्थानों अर्थात ब्रीडिंग प्लेसेस को कम करने के लिए जलाशयों का समुचित रखरखाव, निरर्थक घास फूस एवं झाड़ियों आदि का उन्मूलन, गंदे जल की उपयुक्त निकासी आदि का प्रबंध करते हैं। यानी सामाजिक नियंत्रण के अंतर्गत रख रखाव कैसे किया जाए जलाशयों का, निरर्थक घास फूस जहाँ पर पड़ी हुई है उसको कैसे काटा जाए, झाड़ियाँ आदि का उन्मूलन कैसे किया जाए, तो ये सारी चीज़ें हैं। यानी कुल मिलाकर के सामाजिक नियंत्रण के अंतर्गत जहाँ पर हम लोग रह रहे हैं वहाँ पर साफ सफाई रखें, जलाशयों का समुचित रख रखाव रखा जाए, उसमें कीड़े न बैठने पाएँ, अच्छी तरह से व्यवस्था की जाए। निरर्थक घास फूस जहाँ पर व्यर्थ घास फूस लगी हुई है, कूड़ा करकट पड़ा हुआ है, उसको हटाया जाए, झाड़ियों आदि को हटा दिया जाए, इस तरह से और गंदे जल को हटा दिया जाए या जल को गंदा ना होने दिया जाए। तो इतनी सारी चीज़ें सामाजिक नियंत्रण के अंतर्गत आती हैं, सोशल कंट्रोल के अंतर्गत आती हैं। तो इस तरह से कीटों को नियंत्रित किया जा सकता है। फिर अगला है वैज्ञानिक नियंत्रण या साइंटिफिक कंट्रोल। तो वैज्ञानिक नियंत्रण के अंतर्गत किस तरह से कीटों का कंट्रोल करेंगे, इसके अंतर्गत खेतों में स्वस्थ बीजों का उपयोग किया जाए, यानी जो खेत हैं उसके अंदर बीजों का उपयोग कैसा हो, स्वस्थ बीज हों, उनका उपयोग किया जाए। खाद एवं सिंचाई का प्रबंध अच्छी तरह से हो, यानी जो खादें हैं, सिंचाई है, इनका प्रबंध बढ़िया से हो। बोने एवं काटने के उपयुक्त समय का निर्धारण किया जाए और फसल का बोने का समय निर्धारित हो, काटने का समय निर्धारित हो। अन्यथा कभी-कभी क्या होता है कि बाद में बोते हैं, पहले बोते हैं, तो उसमें कीटों का प्रकोप अधिक हो जाता है। और फसलों के हेर फेर की विधि अपनाते हैं। हेर फेर का मतलब है पहले कोई फसल बोई है, जैसे धान की फसल बोई गई है, फिर उसके बाद कोई दूसरी फसल ली जाए, फिर उसके बाद तीसरी फसल ले ली जाए, तो अलग अलग फसलों के बोने से क्या होगा कि कीट वहाँ पर नहीं आएंगे। जैसे आप एक ही फसल बो रहे हैं, बार बार करके धान गेहूँ धान गेहूँ ही बो रहे हैं, तो कीट आकर्षित हो जाते हैं, उनको पता हो जाता है कि कौन सी फसल अब लगी है, तो कीट वहाँ पर अधिक हो जाते हैं, ताकि हानिकारक कीटों से अधिक ना वहाँ पर पनप पाएँ। तो फसलों को हेर फेर करके बोने से हानिकारक जो कीट होंगे वो वहाँ पर अधिक देर तक पनप नहीं पाएंगे, वहाँ पर बस नहीं पाएंगे, जिस वजह से कीटों का नियंत्रण हो जाएगा। तो ये साइंटिफिक के अंतर्गत मैंने बताया कि स्वस्थ बीजों का उपयोग किया जाए, खाद एवं सिंचाई का उचित प्रबंध किया जाए, बोने एवं काटने के उपयुक्त समय का निर्धारण भी किया जाए और फसलों को अदल बदल कर बोया जाए, यानी हेर फेर करके विधि अपनाई जाए, जिससे जो कीट होंगे वो खेत में पनप नहीं पाएंगे। फिर अगला है रासायनिक नियंत्रण, केमिकल कंट्रोल के द्वारा कीटों को कैसे नियंत्रित किया जाए, यानी अगर किसी विधि से भी कंट्रोल नहीं हो रहा है तो केमिकल कंट्रोल कैसे करेंगे, रासायनिक नियंत्रण के द्वारा कीटों को कैसे नियंत्रित करेंगे। तो इसके अंतर्गत विषैले रसायनों द्वारा कीट नियंत्रण की विधि सबसे अधिक प्रचलित एवं सरल है, यानी इसमें कोई भी परेशानी नहीं है, बहुत आसान है। दवाइयों को ले आइए, डाल दीजिए और कीट मर जाते हैं, इस तरह से हो जाता है। तो इसमें कीटनाशक दवाइयों का उपयोग किया जाता है। रासायनिक नियंत्रण के अंतर्गत या केमिकल कंट्रोल के अंतर्गत कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग किया जाता है या insecticides का प्रयोग किया जाता है। तो insecticides का प्रयोग करने में इनमें कौन-कौन सी होंगी? डीडीटी, डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथेन, इसका पूरा नाम होता है। तो बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है कि डीडीटी का पूरा नाम क्या होता है, तो डीडीटी का पूरा नाम डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथेन होता है। फिर ये दवा डालने से यानी डीडीटी का छिड़काव करने से जो कीट होंगे वो मर जाएंगे। फिर दूसरा है टिक ट्वेंटी, टिक ट्वेंटी का प्रयोग करें, निकोटीन का प्रयोग करें, फ्लिट का प्रयोग करें, पायरेथ्रम का प्रयोग कर सकते हैं, एल्ड्रिन, गैमेक्सिन, आर्सेनिक, गंधक आदि यौगिकों का प्रयोग किया जा सकता है, या सिस्टॉक्स का प्रयोग किया जा सकता है, बार्दो मिश्रण का प्रयोग कर सकते हैं, नेप्थलीन है, कपूर है, क्रियोसोट है आदि का काफ़ी उपयोग किया जा सकता है कीटों को नियंत्रित करने के लिए, उनको मारने के लिए। इसके अलावा रासायनिक नियंत्रण महंगा तो होता है परंतु अधिक प्रभावशाली और स्थायी होता है। तो इस प्रकार से रासायनिक नियंत्रण के द्वारा आप कीटों का नियंत्रण कर सकते हैं, Insect Control किया जा सकता है। तो आज मैंने आप लोगों को कीट नियंत्रण के अंतर्गत प्राकृतिक रूप से कैसे कीट मर जाते हैं, कृत्रिम कीट नियंत्रण के अंतर्गत मैंने बताया यांत्रिक नियंत्रण, भौतिक नियंत्रण, सामाजिक नियंत्रण, वैज्ञानिक नियंत्रण और रासायनिक नियंत्रण के द्वारा कीटों को कैसे नियंत्रित किया जाए। आशा है आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।